नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। नौकरी व्यवसाय दोनों दौड़ पडेंगे, चुपचाप करें लौंग का प्रयोग, फिर देखें घर में कैसे बरसेगा पैसा। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे लौंग की। लौंग हर किसी के घर में होती है, आप खाने में यूज करते होंगे। जितना ज़्यादा स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है लौंग, उतना ही ज़्यादा भाग्य को चमकाने के लिए भी कारगर उपाय किए जाते हैं। लौंग का प्रयोग कर लेने से आप किसी और चीज़ का प्रयोग करने की आपको आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। देखिए, लौंग की जो तीखी खुशबू होती है ये जीवन की परेशानियों को दूर करती है। वैसे तो आप सभी के घर में लौंग होता ही होता होगा, यानी कि थोड़ी बहुत तो लौंग पड़ी ही रहती है। कभी पान के सहारे खाते हैं, कभी पान के साथ खाते हैं, तो कभी टोने टोटके के प्रयोग में भी लौंग का प्रयोग करते हैं, तो कभी घर आए मेहमान को स्वागत के रूप में प्रयोग करते होंगे लौंग का। जितना अच्छा इसका टेस्ट है उतना ही जीवन को खूबसूरत कर देता है लौंग। कैसे और कौन सा प्रयोग कर लें कि आपके शत्रु विरोधी शांत रहें, आइए जानते हैं। तो आज हम लौंग की बात कर रहे हैं। इस लौंग का एक ऐसा प्रयोग बताएंगे जो आपके जीवन की तमाम परेशानियों को समाप्त कर देगा। देखिए, लौंग खाने में यूज करते होंगे, बहुत सारे लोग नहीं भी करते क्योंकि थोड़ा तीखा होता है, लेकिन कोई बात नहीं है। आज हम जो आपको लौंग का टोटका बताएंगे वह आपके भाग्य को मालामाल कर देगा, आपको धनवान कर देगा, आपका घर पैसों से भर जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अब ऊपरी नज़र से भी, बाधाओं से, तांत्रिक क्रियाओं से, नज़र दोषों से बचाए रखने के लिए भी कई बार क्या होता है कि लौंग का प्रयोग जरूर होता है। कई बार क्या होता है कि कर्जों में फंस जाते हैं आप, बहुत सारे तो नज़र दोष में फंस जाते हैं, नज़र दोष लग जाता है, तांत्रिक क्रियाओं में फंस जाते हैं, बहुत से लोग करा देते हैं, कर्जों में बहुत सारे आप फंस जाते हैं, धन नहीं आता आपके घर में, आप कर्ज ले तो लेते हैं लेकिन वापस नहीं कर पाते हैं। तो ऐसे में एक छोटा सा काम करें, जब आप नहाते हैं तो नहाने के पानी में दो चार लौंग डालकर नहाना शुरू कर दीजिए, धन आने लगेगा, बरकत बढ़ जाएगी और कर्ज भी, यानी कर्ज से भी मुक्ति मिल जाएगी। ये प्रयोग बहुत सिंपल है। कई बार क्या होता है कि घर में इतने ज़्यादा नेगेटिव एनर्जी होती है कि घर में बेवजह लड़ाई झगड़े, वाद विवाद होते रहते हैं, या फिर कभी-कभी तो ऐसा भी होता है कि आपने कोई वस्तु रखी एक जगह है पर वो कहीं और मिल रही है। कभी-कभी आपको आभास होता है कि आपके पीछे कोई और है, यानी बुरी आत्मा का साया, डर सा लगता है, या कभी ऐसा लगता है कि आप डर जाते हैं, अच्छी नींद नहीं आती है, मन में बुरे ख्याल आते हैं, सपने आते हैं। तो ऐसे में एक छोटा सा काम करें। क्या करेंगे, एक दो लौंग ले लें और कपूर ले लें। अब एक ग्राम काली मिर्च भी ले लें या थोड़ी भी मिर्च ले लें, जरूरी नहीं कि आप नाप लें। फिर सबको एक साथ रख लें और फिर सुबह शाम दोनों वक्त जलाया करिए। और ये प्रयोग कब करेंगे, शनिवार या मंगलवार रात के समय करना है। जी हाँ दोस्तों, ये प्रयोग रात के समय करना है, शनिवार के दिन या मंगलवार के दिन।
कर सकते हैं, सोने से पहले कर सकते हैं, किसी भी दिन कर सकते हैं। वैसे अगर आपके दिन ना मिले तो किसी भी दिन कर सकते हैं, लेकिन ये दो दिन अच्छे रहते हैं, सोने के पहले जरूर करें। अगर नौकरी वगैरह में समस्या ज़्यादा हो रही हो, आपको लगे कि नौकरी मिल ही नहीं पा रही है, या मिली है तो नौकरी छूटने की कगार पर है, या फिर जॉब है तो वहां पर बहुत सारे लोग आपके पीछे पड़े हुए हैं, आपकी बुराई करते हैं, आपकी तरक्की से जल रहे हैं, तो आपको क्या करना है, आप दो चार लौंग ले लें और अपने सर से लेकर पैर तक तीन या ग्यारह बार उल्टा बार लें। कि ऐसे करना है, ऊपर से लेकर नीचे, यानी सर से लेकर पैर तक उल्टे बारना है। इसके बाद आप इसको किसी चौराहे पे डाल दें। लौंग का प्रयोग करना है चुपचाप, यानी वहां किसी से बात नहीं करना है, ध्यान रखिएगा। शाम के समय भी कर सकते हैं, शाम के समय ज़्यादा अच्छा रहता है। नौकरी में जो समस्या है वो समाप्त हो जाएगी। पीछे मुड़कर देखना मत, ध्यान रखिएगा। जब आप वहां पर चौराहे पे डालें तो बिल्कुल भी देखें ना वहां पर। ये प्रयोग भी आप किसी भी दिन वैसे तो कर सकते हैं, लेकिन अगर आप शनिवार और मंगलवार के दिन करें तो बहुत ज़्यादा है। नौकरी की बाधाएं समाप्त हो जाएंगी, उच्च पद की प्राप्ति होगी, सैलरी में वृद्धि होगी, और अगर जल्द नौकरी नहीं लग रही तो जल्द नौकरी के लिए योग बनेंगे। यानी नौकरी वाला जो पार्ट है ना, ये समस्या बिल्कुल आपका खत्म हो जाएगा और नौकरी में उन्नत करेंगे, खूब सारा धन आएगा। बहुत से लोग क्या करते हैं कि व्यवसाय ही नहीं चलता, व्यवसाय खड़ा कर देते हैं, बंद हो जाता है, या उनको व्यवसाय बार बार बदलना पड़ता है, या फिर तरक्की नहीं हो पाती, व्यवसाय बंद करना पड़ता है, ठप पड़ जाते हैं, धन नहीं आता, जैसे चाहिए वैसे धन नहीं आता। क्या करेंगे? लौंग का प्रयोग क्या करें, शनिवार के दिन रात्र के समय काले कपड़े में एक ग्यारह, इक्कीस या इक्यावन या एक सौ आठ लौंग ले ले, काले कपड़े में बांध के आप चाहें तो माता लक्ष्मी जी, ध्यान रखिएगा, माता लक्ष्मी जी के सामने आप यानी कि रख दें और वहीं पर माता लक्ष्मी जी का स्मरण करके इस जो काले कपड़े में आपने बांध के रखा है लौंग का ये पोटली, ये चुपचाप अपने व्यवसाय जहां करते हैं वहां स्थान पर रख दें। यानी आपका व्यवसाय दौड़ने लगेगा, नौकरी भी और व्यवसाय दोनों दौड़ने लगेंगे। माता लक्ष्मी जी की असीम कृपा बनी रहेगी। माता लक्ष्मी जी दोनों हाथों से धन बरसाएंगी। देखिए अब यहाँ पर चूंकि देखिए माता लक्ष्मी जी से संबंध जुड़ गया है, देखिए माता लक्ष्मी जी धन से संबंध जुड़ता है, तो जब भी धन आएगा तो माता लक्ष्मी जी के ही कारण आएगा, क्योंकि देखिए माता लक्ष्मी जी सदैव धन देती हैं और यानी कि सभी देवी देवताओं में माता लक्ष्मी जी के समान कोई धन नहीं देता। तो देखिए माता लक्ष्मी जी को प्रसन्न करना है तभी सारी चीजें आएंगी। तो आपको ये जरूर करना है ताकि देखिए अगर आप पॉजिटिव सोच के साथ सारी चीजें करेंगे तो माता लक्ष्मी जरूर आपके घर में वास करेंगे। तो क्या करना है, आप किसी भी दिन आप क्या करें कि जब आप पूजा करते हैं शाम के समय, तो यहाँ पर देखिए शाम के समय चूंकि शनिवार के दिन भी आप माता लक्ष्मी जी के सामने पूजा करें और वहीं पर आप दीपक जब जलाएं तो दीपक में दो लौंग डाल दें।
लौंग डाल के माता लक्ष्मी जी के सामने बैठ के अपने नौकरी, अपने व्यवसाय के लिए, अपनी उन्नत के लिए, अपने पैसे धन के लिए, यानी मनोकामना मांगिए, सारी मनोकामना रातों रात माता रानी आपकी पूरी कर देंगे। चुटकियां बजाते ही आपके सपने पूरे होंगे। माता रानी खूब सारा धन संपदा आपके घर में बरस बरसा देगी, यानी माता लक्ष्मी जी कृपा बरसने लगेगी। बस एक दो लौंग के प्रयोग करने से। ये लौंग का चमत्कारिक उपाय बहुत ही आपके भाग्य को बरसा देने वाला है, यानी आपके भाग्य को चमका देने वाला रहेगा। इस छोटे से प्रयोग को अगर करें तो जीवन की समस्त बाधाएं दूर होती है। वैसे चाहे तो शनिवार या रविवार या शनिवार या फिर मंगलवार या किसी भी दिन आप कर सकते हैं। क्या करें, दो लौंग ले लें, एक ले लें, दो ले लें, जितने भी आपकी इच्छा है, लेकिन थोड़ा एक भी ले लें चलेगा। लौंग ले लें और माता लक्ष्मी जी के सामने बैठ के वही मन की मनोकामना बोल दे माता लक्ष्मी जी, जो आपकी मन की मनोकामना, नौकरी है, व्यवसाय है, शादी विवाह, संतान, जो भी मनोकामना है, सब कुछ बोल दीजिए आप। बोल के आप इसे चाहें तो काले कपड़े पे शनिवार के दिन चाहे तो काले कपड़े पे बांध ले अपने बाजू पे, और अगर आप दूसरे दिन जैसे कि रविवार को लाल, सोमवार को सफ़ेद कपड़ा, मंगलवार को फिर लाल, तो ऐसे करके दिन बाय दिन अगर आप जिस दिन आप शुरुआत कर, देखिए शुरुआत करेंगे उसी दिन आपको उस कपड़े में बांधा, बाकी वो हमेशा बंधा रहना चाहिए उस दिन से, तो उसे आप अपने बाजू पे इस लौंग को बांध लें और माता लक्ष्मी जी से प्रार्थना करके ध्यान रखिएगा, माता लक्ष्मी जी आपके घर में दौड़े दौड़े चले जाएंगे और खूब सारा धन संपदा आपके घर में बरसेगा। यानी एक ये छोटा सा लौंग का प्रयोग चुपचाप करना है। देखिए जब भी आप करेंगे किसी से बात नहीं करेंगे। एक तो नहाने के पानी में भी लौंग डाल देना, इससे माता लक्ष्मी जी खूब प्रसन्न होती हैं, गलत एनर्जी आपके घर से बाहर जाती है और माता लक्ष्मी जी वहीं प्रवेश करती हैं जहां पॉजिटिव एनर्जी का वास होता है। तो एक छोटा सा प्रयोग माता लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए आपको ये प्रयोग करना है, लौंग का चुपचाप प्रयोग करना है। इससे आपका नौकरी और व्यवसाय दोनों दौड़ पड़ेंगे और जीवन में खूब तरक्की आएगी, खूब धन बरसेगा आपके घर में। तो दोस्तों जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करें, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे शेयर करिए। जय माता।